नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Study For Judiciary चैनल में। देखिए फ्रेंड्स, हम लोगों ने हिस्ट्री के कुछ क्वेश्चंस देखे थे। अगर आपने उन क्वेश्चंस को अभी तक नहीं देखा है तो आप चैनल के प्लेलिस्ट में जा करके देख सकते हैं। हिस्ट्री के क्वेश्चन है ये, सिक्सटी क्वेश्चन तक मैंने करा दिया था, सिक्सटी वन से आगे क्वेश्चंस कर लेते हैं हम लोग। काफ़ी यूज़फुल क्वेश्चंस है आपके लिए ये हिस्ट्री के UP APO के एग्ज़ाम के लिए। अभी भी आपके पास काफ़ी टाइम है क्योंकि जून में एग्ज़ाम है। अगर आप अभी भी डेली इसकी तैयारी करेंगे तो आपका सिलेक्शन होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। चलिए देखते हैं, सिक्सटी वन क्वेश्चन है, पानीपत की तीसरी लड़ाई किस वर्ष हुई थी? पानीपत की तीसरी लड़ाई कब हुई थी? सत्रह सौ इकसठ में हुई थी। अगला प्रश्न है, चौथी बौद्ध संगीति कहाँ पर हुई थी? चौथी बौद्ध संगीति कश्मीर में हुई थी। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। अगला प्रश्न है, भारत के अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? भारत के अंतिम गवर्नर जनरल ये सी राजगोपालाचारी थे। अगला प्रश्न है फ्रेंड्स, देखिए अगर भारत की बात की जाए पहले और आखिरी यही थे, लेकिन अगर भारत के अंतिम गवर्नर जनरल आए तो माउंटबेटन इसका आंसर होगा। लेकिन अगर भारतीय बने क्वेश्चन की भारत के अंतिम भारतीय गवर्नर जनरल पहले और आखिरी सी गोपालाचार्य यही थे। अगला प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? तो कांग्रेस के जो संस्थापक हैं वो हैं ए ओ ह्यूम। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। अगला प्रश्न है, शेर शाह का मकबरा कहाँ पर है? शेर शाह सूरी का मकबरा जो है ये कहाँ पर है? तो ये है सासाराम, बिहार में। अगला प्रश्न है, गायत्री मंत्र का वर्णन किस वेद में किया गया है? गायत्री मंत्र का वर्णन किस वेद में किया गया है? तो ऋग्वेद में बताया गया है गायत्री मंत्र। अगला प्रश्न है, महाभाष्य का रचयिता कौन है? महाभाष्य इसके रचयिता हैं पतंजलि। ऑप्शन सी सही है। अगला प्रश्न है, दस राजाओं का युद्ध निम्नलिखित में से किस स्थान पर लड़ा गया? दस राजाओं का युद्ध इनमें से किस स्थान पर लड़ा गया था? तो ये पौरुषनी नदी के किनारे लड़ा गया था। पौरुषनी नदी आज के टाइम में इसको रावी नदी कहते हैं। अगला प्रश्न है, ऋग्वेद में कितने मंडल हैं? तो ऋग्वेद में है टोटल दस मंडल। अगला प्रश्न है, जजिया किसके शासनकाल में दोबारा लगाया गया? देखिए जजिया कर सबसे पहले फिरोज शाह ने लगवाया था, उसके बाद में अकबर ने इसको बंद कर दिया था, लेकिन अकबर के बाद ये औरंगजेब ने इस कर को दोबारा लगा दिया था। तो जजिया कर किसके शासनकाल में दोबारा लगाया गया? तो औरंगजेब के शासनकाल में दोबारा लगा दिया गया था इसको। अगला प्रश्न है सेवेंटी वन क्वेश्चन, मोहम्मद बिन तुगलक अपनी राजधानी दिल्ली से कहाँ ले गया था? तो ये इसने गलती की थी कि इसने अपनी राजधानी दिल्ली से दौलताबाद इसने कर दिया था। ऑप्शन डी होगा इसका आंसर। अगला प्रश्न है, जहांगीर ने अपनी आत्मकथा किस भाषा में लिखी है? जहांगीर ने अपनी आत्मकथा लिखी है फारसी भाषा में।
अगला प्रश्न है, किस प्राचीन शासक को सौ युद्धों का विजेता माना जाता है? इनमें से कौन सा राजा है जिसको सौ युद्धों का विजेता माना जाता है? तो ये समुद्रगुप्त है, इनको सौ युद्धों का विजेता माना जाता है। अगला प्रश्न है, सती प्रथा और बाल विवाह का विरोध इनमें से किसने किया? तो ये थे William Bentinck. William Bentinck, Lord William Bentinck, इनको सती प्रथा और बाल विवाह के विरोधी ये है। इसका आंसर ऑप्शन ए होगा। अगला प्रश्न है, जलियांवाला हत्याकांड किस तिथि को हुआ? तो ये हुआ था तेरह अप्रैल 1919 को। जलियांवाला हत्याकांड तेरह अप्रैल 1919 को हुआ था। अगला है, दो अश्वमेध यज्ञ किसने करवाया था? दो अश्वमेध यज्ञ किसने करवाया था? चंद्रगुप्त ने, समुद्रगुप्त ने, पुष्यमित्र ने या फिर दशरथ ने? तो ये पुष्यमित्र ने करवाया था। अगला प्रश्न है, मिताक्षरा की पुस्तक किस विषय से संबंधित है? तो मिताक्षरा जो है हिंदू कानून से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, किस खान से कोहिनूर हीरा पाया जाता है? तो ये जो है गोलकुंडा की खान से निकला था ये कोहिनूर हीरा। अगला प्रश्न है, भारत में अगला प्रश्न है, भारत में व्यवस्थित कृषि का प्राचीनतम प्रमाण कहाँ से प्राप्त होता है? तो ये होता है मेहरगढ़ से, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, भारत में पहली फ्रेंच बस्ती कहाँ पर स्थापित की गई थी? भारत में पहली फ्रेंच बस्ती ये स्थापित की गई थी ऑप्शन ए हुगली नदी के किनारे। अगला प्रश्न है, सबसे ज़्यादा सोने के सिक्के किस काल में प्रचलित हुए? सबसे ज़्यादा सोने के सिक्के चलवाए थे गुप्त काल में, ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है, अष्टाध्यायी का लेखक कौन है? अष्टाध्यायी लिखी है पाणिनि ने, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, तैमूर ने भारत पर किस वर्ष आक्रमण किया? तैमूर ने आक्रमण किया था तेरह सौ अट्ठानवे में, ऑप्शन सी सही है इसका आंसर। अगला प्रश्न है, भारत विभाजन किस योजना के तहत हुआ था? तो भारत विभाजन हुआ था माउंटबेटन योजना के तहत। अगला प्रश्न है, मुस्लिम लीग ने किस वर्ष एक अलग राष्ट्र पाकिस्तान की मांग की? ये इन्होंने की थी 1940 में। 1940 में उन मुस्लिम लीग ने एक अलग राष्ट्र पाकिस्तान की मांग कर ली थी। अगला प्रश्न है, नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की? तो ये कुमारगुप्त ने नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। कुमारगुप्त प्रथम है, ये भी आप याद रखना। अगला प्रश्न है, राजराजेश्वर मंदिर किसके द्वारा बनाया गया? राजराजेश्वर मंदिर ये बनवाया गया था राजराज के द्वारा, ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, बुद्ध चरित्र किसके द्वारा लिखी गई है? तो बुद्ध चरित्र जो लिखी गई है ये अश्वघोष के द्वारा लिखी गई। अगला प्रश्न है, सुमेलित करना है आपको, इनमें से किसके शासनकाल में कौन आया था? तो देखिए, हर्षवर्धन के शासनकाल में जो है मेगस्थनीज आया था, विक्रमादित्य के शासनकाल में इब्न बतूता, चंद्रगुप्त मौर्य, इत्सिंग और मोहम्मद बिन तुगलक फाह्यान। तो इसका जो आंसर होगा वो ऑप्शन सी होगा।
अगला प्रश्न है, शक संवत कब प्रारंभ हुआ? तो ये सेवेंटी एट अठहत्तर ईस्वी में हुआ था शक संवत प्रारंभ। अगला प्रश्न है, शेरशाह सूरी की मृत्यु कहाँ पर हुई? कलिंगजर में हुई थी। देखिए, शेरशाह सूरी की मृत्यु कलिंगजर में हुई थी, लेकिन इसका मकबरा कहाँ पर है? सासाराम में है। अगला प्रश्न है, सांची का स्तूप किसने बनवाया? सांची के स्तूप किसने बनवाया? तो ये बनवाया गया था अशोक के द्वारा। अगला प्रश्न है, भारत पर पहला मुस्लिम आक्रमण किस वर्ष हुआ? ये हुआ था 712। सबसे पहले मुस्लिम आक्रमण 712 ईस्वी में हो गया था। अगला प्रश्न है, औरंगजेब ने बीजापुर की विजय कब की थी? औरंगजेब ने बीजापुर पर विजय की थी अठारह सौ छियासी में। अगला प्रश्न है, अयोध्या में स्थित बाबरी मस्जिद का निर्माण किसने करवाया? ये मीर बांकी ने। अगला प्रश्न है, अकबर का मकबरा कहाँ पर स्थित है? तो ये है सिकंदरा में, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, प्रथम संगम का अध्यक्ष कौन था? प्रथम संगम का अध्यक्ष यह है अगस्त। अगला प्रश्न है 98 प्रश्न, पानीपत के प्रथम युद्ध में बाबर ने किसको पराजित किया? तो ये इब्राहिम लोदी को किया था। इब्राहिम लोदी को हरा करके बाबर ने मुगल साम्राज्य की स्थापना की थी। अगला प्रश्न है, फतेहपुर सीकरी का निर्माण किसने करवाया? ये अकबर ने करवाया था फतेहपुर सीकरी का निर्माण। आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, बाबर ने अपनी आत्मकथा किस भाषा में लिखी थी? तो ये तुर्की में लिखी है, बाबर ने लिखी है तुर्की में अपनी आत्मकथा। इस वीडियो में इतना ही। हिस्ट्री के हमने हंड्रेड क्वेश्चंस तक देख लिए हैं। आगे के क्वेश्चंस नेक्स्ट वीडियो में आपको मिल जाएंगे। फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you.